Muhammad Ali the great Ali हैं क्यों? गोल्डन ग्लव चैंपियनशिप उन्होंने जीती थी, गोल्ड मेडल जीता था 18 साल की उम्र में, लेकिन कहानी सिर्फ यहीं तक नहीं है। द ग्रेटेस्ट अली वो क्यों कहलाते हैं वो आज खेल के किस्से में आपको रेहान फजल बताएंगे।
देखिए, ग्रेटेस्ट तो वो खुद अपने आप को कहा करते थे, ग्रेटेस्ट, द ग्रेटेस्ट। उन्होंने इस नाम से अपनी आत्मकथा भी लिखी। और क्या कैरिज्मा था अली का, सेल्फ कॉन्फिडेंस देखने वाला था उनका। और जिस तरह से उनके मुक्के बात करते थे उसी तरह से उनकी ज़ुबान बात करती थी। और टाइम मैगजीन ने उन्हें अपने कवर पर पांच बार रखा, जो कि एक रिकॉर्ड है एक स्पोर्ट्समैन का, टाइम मैगजीन में पांच बार कवर पर आना।
क्या बात,
पूरे करियर में छप्पन जीत उन्होंने दर्ज की, 56, और पांच बार सिर्फ हारे वो।
उन्होंने दर्ज की,
आ, एक छप्पन बार जीते और पांच बार हारे।
मतलब इकसठ बार खेले तो छप्पन बार जीते, क्या बात।
तो ये उपलब्धि कम लोगों को नहीं होती। और इसके अलावा ओलंपिक्स में, रोम ओलंपिक्स में उन्होंने गोल्ड मेडल जीता लाइट हैवी वेट कैटेगरी में। बाद में वो फिर वो प्रोफेशनल बॉक्सर बन गए। हैवी वेट कैटेगरी में तीन बार विश्व चैंपियन बने वो।
उनसे जो ये टाइटल है हैवीवेट चैंपियनशिप का, जो उन्होंने सोनी लिस्टन से जीता था, वो उनसे स्ट्रिप भी कर दिया गया था और उसमें ही कहीं ना कहीं इनका जवाब भी छिपा है।
नहीं नहीं, देश निकाला कभी भी नहीं दिया गया, उनसे टाइटल छीन लिया गया।
हाँ,
बात उन्नीस सौ सड़सठ की है और पूरे अमेरिका में लोगों को भर्ती किया जा रहा था। उस समय वियतनाम वॉर हो रही थी और मोहम्मद अली से भी कहा गया कि वो अमेरिकी सेना में भर्ती हूँ, लेकिन मोहम्मद अली ने भर्ती होने से इनकार कर दिया। बल्कि अपनी आत्मकथा में वो पूरा उसका सीन बताते हैं कि वो कैंप में गए, कैंप में जो लेफ्टिनेंट था उसने उनसे पूछा कि कैसियस क्ले, क्या आप अमेरिकी सेना में भर्ती होना चाहते हैं? अली बिल्कुल चुप रहे। उन्होंने दूसरी बार अली का नाम पुकारा, दूसरी बार भी अली चुप रहे। और फिर यूनिवर्सल मिलिट्री ट्रेनिंग एक्ट हुआ करता था, उसके तहत अली को डिस्क्वालीफाई कर दिया गया और उनका जो बॉक्सिंग लाइसेंस था वो छीन लिया गया। और अब आप समझ लीजिए, सन सड़सठ, अली 25 साल के थे और पीक पर थे अपने बॉक्सिंग करियर के। अगले साढ़े तीन साल तक आ, उनसे बॉक्सिंग खिताब छीना छीना रहा और वो बॉक्सिंग नहीं कर पाए। और सन सत्तर में जाकर ये फैसला बदला गया और अली दोबारा बॉक्सिंग के रिंग में उतरे।
लेकिन उसके बाद वो रिंग में वापस आए रेहान जी, तो वो रिंग में जब वापस आए तो उसकी कहानी बताइए कि
जी देखिए, साढ़े तीन साल बाद आठ मार्च उन्नीस सौ इकहत्तर मेडिसन स्क्वायर गार्डन, न्यूयॉर्क का सबसे बड़ा स्टेडियम जो बॉक्सिंग का है और बहुत मशहूर है, वहाँ पर ये मुकाबला हुआ और दुनिया भर के सेलिब्रिटी अली कम बैक कर रहे थे। जो फ्रेजियर चैंपियन थे उनको वो कर रहे थे, फ्रैंक सिनात्रा वहाँ मौजूद थे, मशहूर गायक, बल्कि लाइफ मैगजीन ने उनको कॉन्ट्रैक्ट दिया था तस्वीरें खींचने का। नॉर्मन मेलर थे मशहूर साहित्यकार, वो भी नोट्स ले रहे थे क्योंकि वो किताब लिखने वाले थे। पूरा स्टेडियम खचाखच भरा हुआ था, लेकिन अली रस्टी थे, इतने सालों बाद आ रहे थे और जो फ्रेजियर ने उन्हें पॉइंट्स के आधार पर हराया। तो अली की ये पहली हार थी प्रोफेशनल बॉक्सिंग में। शुरू में करीब करीब बराबर का मुकाबला था, लेकिन बाद में अली को खासा पनिशमेंट झेलना पड़ा इस मुकाबले। तो इस तरह से जो फ्रेजियर वर्ल्ड चैंपियन बने और मोहम्मद अली को अपना वर्ल्ड खिताब पहली बार खोना पड़ा।
हम्म। हम्म। लेकिन उनका एक मुकाबला था 25 साल के खिलाड़ी जॉर्ज के साथ, फोरमैन, हाँ।
जॉर्ज फोरमैन, ये ये तो खैर बहुत ही मशहूर मुकाबला था। इसके बाद अली ने अगले फ्रेजियर से हारने के बाद अगले चौदह में से तेरह मुकाबले जीते उन्होंने और केन नॉर्टन से वो हारे। लेकिन इस बीच जो फ्रेजियर भी अपना खिताब हार चुके थे और जॉर्ज फोरमैन नए वर्ल्ड चैंपियन बन गए थे और सिर्फ 25 साल के थे।
अच्छा।
और ये मुकाबला हुआ अफ्रीका में जायर की राजधानी किंशासा में।
और अली कितने साल के थे?
अली 1975 में 33 साल के थे, बत्तीस साल, अभी 33 साल उन्होंने पूरे नहीं किए थे, 25 साल के जॉर्ज फोरमैन।
मतलब बत्तीस साल।
और बड़ा दिलचस्प वो मुकाबला है इसका। 10 मिलियन डॉलर्स यानी 5 मिलियन इनको मिलने थे और 5 मिलियन 50-50 लाख डॉलर इनको मिलने थे। और 29 अक्टूबर को ये मुकाबला होना था। और आपको यकीन नहीं होगा कि मुकाबला कितने बजे शुरू हुआ, आप ज़रा गेस करिए।
वैसे तो जो मुकाबले होते हैं वो आपके मतलब उसी टाइम से शुरू होने चाहिए जब लोग देखना चाहें। ब्रॉडकास्टिंग दस बजे सुबह या शाम को छः बजे।
देखिए, हम ये ये मुकाबला शुरू हुआ सुबह तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर। बिल्कुल आपने सही सुना, मैं दोहरा रहा हूँ, सुबह तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर शुरू हुआ, इसलिए ताकि अमेरिका में बैठे दर्शक उसको सही टाइम पर उसको देख पाए।
अच्छा।
और इसके बावजूद किंशासा का स्टेडियम खचाखच भरा हुआ था, साठ हजार लोग वहां मौजूद थे इस आ, मुकाबले को देखने के लिए।
बाप रे। हम्म।
और जैसे ही अली घुसे हैं, अली अली बोमाए बोमाए, ये नारे लग रहे थे।
सुबह तीन बजे।
बोमाए का मतलब वहां की जबान में अली उसे मार दो, अली किल हिम, ये नारे लग रहे थे।
हम्म। हम्म।
और फिर करीब जब ये आए हैं जॉर्ज फोरमैन, तो अली ने पहला जिसे कहते हैं वर्बल बाण जिसे कहते हैं, उन्होंने चलाया कि तुम मेरे बारे में बचपन से सुन रहे हो, इस समय साक्षात मैं तुम्हारे सामने खड़ा हुआ हूं, पहले मुझे सैल्यूट करो।
अच्छा।
<laughs> ये, ये वो कह, कह रहे हैं
जॉर्ज।
जॉर्ज फोरमैन से।
हम्म।
और तमाम जो दर्शक बैठे उनके नहीं समझ में आ रहा कि अली क्या बात कर रहे हैं। और बारह इंच उनके कान से बारह इंच की दूरी पर जाकर अली उनके कान में ये जोर जोर से बोल रहे हैं कि सैल्यूट मी। और फिर जैसे ही फिर जब रेफरी सब शुरू में वो औपचारिकताएं होती हैं, तो रेफरी ने वार्न किया कि तुम क्या बात कर रहे हो, बीच में बात रोक दो।
हम्म।
और ये भी कहा कि देखिए भाई नियम है कि आप किडनी पे नहीं मारेंगे और इस पेट के निचले हिस्से में आ, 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 अपना पंच नहीं मारेंगे।
हम्म। हम्म।
तो अली का जवाब सुनिए, अली कहते हैं मैं इसको हर जगह मारूंगा, आज इसका जनाजा निकलेगा।
हम्म।
मतलब इस तरह की बातें वहां पर हो रही हैं।
हम्म।
और फिर बोले कि आज ये अफ्रीकी दर्शक देखेंगे कि किस तरह मैं तुम्हारी लुगदी बनाता हूं। और सिर्फ अली बोल रहे हैं और वो सिर्फ सुन रहे हैं। और फिर अली ने जिसे कहते हैं कि पहला पंच जैसे ही घंटी बजी बिल्कुल फोरमैन के सिर के बीचों बीच लगाया।
हम्म। हम्म।
और फिर थोड़ी देर में जॉर्ज फोरमैन, जो फोरमैन मजाक नहीं था, वो भी वर्ल्ड चैंपियन थे, उन्होंने अली को कॉर्नर किया और बिल्कुल जिसे कहते हैं रिंग के कोने में ले गए और रिंग के कोने पर जो रस्से लगे होते हैं उस पर उन्हें गिरा दिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
बल्कि वो अली की टैक्टिक्स होती थी जिसको वो रोप ए डोप कहते थे, कि वो जानबूझकर रिंग के रस्सों पर गिर जाते थे और अपने ओपोनेंट को पूरा चांस देते थे कि उनको मुक्के मारे, और वो उनसे बचने की कोशिश करते थे।
हम्म।
और उनकी टैक्टिक्स थी कि इस बीच उसको पूरी तरह से थका दें।
अच्छा। हम्म।
तो ये रोप ए डोप थी। तो जैसे ही अली को उन्होंने गिराया फोरमैन और मुक्कों की बरसात शुरू की, उनके जो मैनेजर थे, उनके कोच थे एंगिलो डंडी, उन्होंने कहा गेट अवे फ्रॉम there, मतलब चिल्ला के अली को इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं।
हम्म।
लेकिन अली बॉक्स भी कर रहे हैं और उससे बात भी कर रहे हैं फोरमैन से। अली कहते हैं कि तुम्हारे पास है क्या, अभी तक तुम्हें लगता है, तुम लगता है किंडरगार्टन के बच्चों पे मुक्के बरसाते आए हो, अब मुझ पे मार के दिखाओ तो पता चले।
हम्म।
और आधा राउंड पूरा हो चुका है, तुम्हारा एक भी मुक्का मुझ पर नहीं लगा है, तो कि किस तरह के वर्ल्ड चैंपियन हो तुम।
हम्म। हम्म।
तो असिस्टेंट कोच जो उनके बुन्नी ब्राउन थे, उन्होंने वो पीछे से चिल्ला रहे हैं डांस चैंपियन डांस, और उधर डंडी कह रहे हैं कि get away from the ropes, लेकिन अली का रोप से हटने का कोई इरादा नहीं था और बिल्कुल लगातार इसके बॉक इसके मुक्कों की वजह से मेरी बोलती बंद हो गई। देन अली स्टार्टेड अगेन। तो इस तरह से वो था। और वहाँ पर नॉर्मन मेलर बहुत बड़े जो साहित्यकार थे, जो बॉक्सिंग उनका पैशन है, क्या नोट किया कि अली स्ट्रेट राइट मार रहे हैं। बॉक्सिंग में ये बहुत डेंजरस पंच और मुश्किल पंच माना जाता है, और और मुश्किल इसलिए कि ये जल्दी पहुंचता है, लेकिन अली फोरमैन के खिलाफ ज़्यादातर दाहिने स्ट्रेट राइट का इस्तेमाल कर रहे थे।
दाहिने से।
और फिर आठवें राउंड में उन्होंने चार स्ट्रेट राइट और एक लेफ्ट हुक मारा है और जॉर्ज फोरमैन गिरना शुरू हुए और लोगों ने देखा कि स्लो मोशन में जॉर्ज फोरमैन बिल्कुल रिंग पर गिरे हैं और अली ने अपने हाथ ऊपर उठा दिए। तो ये दूसरी बार वर्ल्ड चैंपियन बने हैं मोहम्मद अली ज़ायर की राजधानी किंशासा में। और उसमें बाद में अली ने आ, अपनी आत्मकथा द ग्रेटेस्ट में बड़ा अच्छा इसका वर्णन किया है कि मैं उसके इतने नज़दीक था, मैंने उसको इतनी ज़ोर से पकड़ा हुआ था कि मैं फोरमैन के दिल की धड़कनें सुन पा रहा था और वो उन धड़कनों में व्यवधान हो रहा था, बहुत रुक रुक के सांस आ रही थी और तभी मुझे लगा कि मेरे मुक्के असर कर रहे हैं। और वो जो लास्ट मुक्का उन्होंने मारा है, नॉर्मन मेलर बताते हैं कि वो मुक्का इतनी जोर से पड़ा है फोरमैन के कि वो 90 डिग्री में उनका सिर घूम गया, मतलब यहां से घूमकर पीछे की तरफ चला गया सर, इतनी इतनी पावर थी उस उस पंच में।
हम्म। हम्म, उस पंच में। हम्म। मोहम्मद अली ऐसा बोलते थे कि मैं तुमको इतने मिनट में इतने सेकंड में हरा दूंगा, और एग्जैक्टली उसी मिनट में उतने ही सेकंड में वो हरा भी देते थे।
अच्छा, अली के बड़बोलेपन का दो उदाहरण आपको देंगे। जब वो फोरमैन से लड़ने गए तो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, बोले कि मैं मैं इतना तेज हूं कि अगर तूफान भी आ जाए और मैं वॉक कर रहा हूं तो पानी की एक बूंद भी मेरे ऊपर नहीं पड़ेगी, मैं इतना तेज वॉक करूंगा।
अच्छा।
दूसरा दूसरा सुनिए दूसरा सुनिए इसका तो एक पोस्टर भी आ, हमने लगा रखा था अपने बचपन में, एक जिसमें अली का एक कोट था, येस्टरडे यानी कल मैंने अपने होटल के कमरे की लाइट ऑफ लाइट का स्विच ऑफ किया और इससे पहले कि लाइट ऑफ होती मैं अपने बिस्तर पे था, मैं इतना तेज था। तो ये ये बड़बोलापन और इसकी वजह से शायद ये भी उनको लोकप्रिय बनाता था, शायद सबसे ज़्यादा पहचाने जाने वाले शख्स थे दुनिया में उस समय के।
तो पोस्ट रिटायरमेंट क्या वही बुली <laughs> मोहम्मद अली थे?
देखिए, इसका बहुत
हाँ।
अली के स्वास्थ्य पर बहुत बड़ा असर पड़ा इन मुक्कों का।
हम्म।
आ, कहा जाता है कि पूरे करियर में अली को करीब डेढ़ लाख पंचेस पड़े उनके सिर के ऊपर।
अच्छा।
पूरे करियर में, मतलब एक कंप्यूटर से एक बार गिना गया, एक कल सोचा गया कि कितना मार खाए हैं।
हम्म।
उसकी वजह से अली को पार्किंसन डिजीज हो गई और उनके हाथ कांपने लगे, स्पीच पर उनका कंट्रोल जाता रहा और आखिरी समय में उन्होंने लोगों से बात करनी बंद कर दी। लेकिन उन्नीस सौ छियानवे में जो अटलांटा ओलंपिक हुआ था उसमें अली को ऑनर दिया गया ओलंपिक फ्लेम जलाने का।
हम्म। हम्म।
पूरी दुनिया ने देखा कि अली किस तरह से, तबीयत खराब होने के बावजूद अली ने वो फ्लेम जलाई थी, फ्लेम जलाई थी।
उन हाँ, फ्लेम जलाया था, हाँ। वो फोटो मुझे याद है, हाँ।
जी जी।